है तो यहां पर आपको सबसे पहले करना क्या अपनी खिलिप लेके आनी है जिस पर आप लोग ने कलर करनें ठीक है सबसे पहले हम बिल्कुल बेसिक चीदarta से शुरू करते ठीक है दो यह ऐसी क्लिप्स है जो एक रेंडम सी थी ठीक है हमने इनकी मैनुवली कलर करेक्शन करनी तो आपने क्या करना है यहां पर आना है यह जो colors वाला section है या फिर आप windows में जाएं और यहां से आप अपनी lumetri colors को click करेंगे on करेंगे जब तो आपके पास ये side पे ये सारी basic correction और ये creative और ये हर चीज़ यहां पर ही आपको open हो जाएगी जहां पर आप एडिटिंग कर रहे हैं ठीक है आपको अलग से पुरे का पुरा ये पैनल खुलने की जूड़ नहीं पड़ेगी फैर जब आपने जादा करने है लाइट जादा करनी है कम करनी है जो कुछ भी है हर जो फिल वक्त हमें scenario नजर आ रहा है वो है light कम है हमारी इस video में ठीक है हम क्या करेंगे कि जनाब सबसे पहला काम जो हमने करना है यहां पे exposure को बढ़हा देना है नहीं बिल्कुल भी नहीं करना ये क्या करे जाएंगे सबसे पहले इसको लेके जाएंगे नेगिटिव वाली साइड पर ठीक है ताकि आपके यह थोड़े से colors स्मूध हो जाएं स्मूध होने के बाद यह जो shadow है ठीक है highlight को फिल वक्त नहीं चेड़ेंगे अगर highlight जो हम माइनस में लेके जाएं तो आपके जो background है वो clear होता है ठीक है आपको आम अलफाज में समझाओ तो हमें यहां पर clear नहीं चाहिए हम थोड़ा से positive में लेके जाएंगे और जो shadow है shadow आपको समझ आ जानी चाहिए यह वाली चीज़े है ठीक है तो हम क्या करेंगे इसको positive वाली साइड पर लेके जाएंगे ताकि सिर्फ और सि shadows है हमारे वो उन में रोशनी आए तो white को हम minus में लेके जाएं तो यह देखें आप white color हमारा यह वाला color है यहां पर हमारी video बहुत जादा light हो जाएगी तो हमने इसको ऐसे नहीं करना हम इस थोड़ा सा positive थोड़ा सा positive ठीक है ताकि white हमारा जादा हो जाए जो black वाली तरफ है black को अगर minus में लेके हैं तो यह देखें यह आपका black है ठीक है तो black जदा dark हो जाएगा हमने यहां पर black को नहीं चेड़ना ठीक है अगर black को जदा चेड़ा तो फिर color उसके खराब हो जाएंगे इसलिए हम इसको वापस zero पे ही कर देंगे जहां पे था हमारा यह इसलिए हम control Z प्रेस करेंगे और इसको वापस zero पे ही रहने देंगे हैर यह आपने basic correction की इसके बाद जनाब आजए creative में creative में जब आप आएंगे तो यह आपको film sharp और vibrance और saturation भी आपको मिलती है और यह looks भी आते हैं looks पे हम बाद में आएंगे पहले हम इसकी basic correction manual करना खुद सीखते हैं एहाँ पर जो इस सेसारेटों में आपके जो जास्जादा काम आने वाली छीज़ है वो यह है vibrance और saturation यह इस वक्त आपके ड़ाम आने वाली चीज़ है vibrance क्या करती है कि ये colors जादा करते हैं हैर हम vibrance को थोड़ा सा बढ़ा देंगे प्लस वाली side पे लेके आएंगे ठीक है और vibrance score saturation को बराबर मतलब इतना जादा नहीं करना कि इस वीडियो के pixels हराब होना शुरू हो जाएं ठीक है अब ये देखें shadow tint जो इस shadow है ये वाला shadow हमारा ठीक है वीडियो में जहां के ये भी shadow होगा उसका tint हमने color कौन सा देना है तो मैं यहाँ पे कहूंगा कि मैं थोड़ा सा blue देना है खलकिसी film मैं यहाँ पे tint की दे देता हूँ blue पे और highlights हैं जो highlights ये हैं हमारी ठीक है इनको इनको आपने कौन सा tint देना अगर आपको मैं red करूँ तो आपको समने नजर आजाएगा ठीक है ये वाली highlights है ठीक है यहाँ पे और अगर green करूँ तो ये वे आपको समझा आजाएगी कि ये चीज़े हैं जो हमारी ये highlights में गिरें जाती है तो मैं इसको थोड़ा सा blue में रखता हूँ ताकि आस्मान मेरा थोड़ा सा blue में आए ये कर लिया आपने और फिल वक्त हम इन colors को बंद करके चेक करते हैं कि अभी तक हमने क्या किया अपनी इस clip को select करें effects control में जाएं और lumitri colors को यहां से जो effects लिखा हूँ इसके ओपर click करेंगे तो आपकी जो color आपने किये हुए थे ये बंद हो गए delete नहीं हुए ये off किये हैं आपने थोड़ी देर के लिए तो ये देखें आपकी ये थी before और उसके बाद color correction करने के बाद ये देखें जी अभी तक आपने ये किया लेकिन इसको हम मजीद बेहतर कर सकते हैं ये देखें ऐसे अब यहां पर देखें नीचे आता है option curve का ठीक है हम curves के उपर जब click करते हैं तो ये कि सबसे पहले आएगा हमारे पास RGB curves ठीक है यहां पे आप red color के green के blue के white के आप light उपर नीचे कर सकते हैं लेकिन यहां पे सबसे जादा basic यूज होने मेली चीज़ है यह white color के उपर आप click रखेंगे यह नहीं कि आपने red किया ग्रीन किया आपने white जो आपका dot नजर आ रहा है यहां पे click करेंगे और आपने इस पूरे की light उपर नीचे करेंगे ठीक है यहां पे हम एक click करेंगे mouse से और एक यहां पे और एक यहां पे अब तीन आपने dots लगा दिये ठीक है तो जो basic correction है आपने उसमें क्या करना है थोड़ा सा उपर जाएंगे जब आप तो आपकी light जादा होगी ठीक है आपने थोड़ा से जाना है जादा नहीं लेकिन अगर आप सिर्फ इसको पकड़ के करेंगे तो आपकी colors हराब होंगे आपने दोनों तीनो dots को पकड़ के करना है ठीक है इसको भी पकड़ें और इसको भी अगर इस तरफ लेके जाएंगे तो आपकी light जो इस जगापे है इस जगापे ये देखें wash out हो रही है ये क्या करती है ये आपके colors जादा करती है ठीक हो गया ये चीज़ होगी आपकी बिल्कुल basic correction ठीक है ये देखें बंद किया और हमने इसको on किया बंद किया on किया ये देखें कितना ज़्यादा फर्क पड़ रहे हमारी इस footage पर ये देखें before and after hair अब ये चीज़ जहन में रख लें अब इनी चीज़ों को लेकर हम आस्ता आगे बढ़ेंगे ठीक है अब ये भी एक बिल्कुल एक random सी clip है हमारी अब इस clip के भी हमने colors बहतरीन करने है ठीक है और light भी बहतरीन करने है तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पर मैं करने वाला हू वह यह basic correction में जाउंगा contrast में जाके अगर इसको मैं positive में लेकर जाऊं तो आपको पता है कि यह dark हो जाएगी मैं इसको लेकर जाऊंगा minus में ठीक है माईनस में लेकर चाँगा शैड़ोज का आपको पते चल चुका कि यह चीज्वारी चीज्वे सीज इस स्रफड़ो ऑपर बिज़ाइका लटेंगा मतलब शैड़ो ऑपर लाइडले ओनगा अगर शैड़ोज को माईनस में लेकर आओं तो ये देखें आप ये डार्क हो जाएगा तो मैं क्या करूँगा इसको पॉजिटिव वाली साइड पे लेके आऊँगा ताकि मेरी शैडूस है जो वो डार्क ना हो हाईलाइट को अगर मैं माइनस में करूँगा तो आपको पता है हर चीज बिलकुल क्लियर हो जागी हमें माइनस में नहीं लेके जाना ठीक है थोड़ा सा यहां पे थोड़ा सा पॉजिटिव वाली साइड पे लेके जाऊंगा ताकि यही चीज़े स्मूध हो जाएं अब यहला शैड़ो है उसका टिंट मैं दे दूँगा थोड़ा सा बलु ठीक है और आउके हमारी यह हमारे यहली हाईलाइट्स है आपको पता चल जब यह तेखिया थे यह हाइलाइट्स को भी माग्या कर दूंगा थोड़ा सा ओरिंज वाली साइड पे ले आंगा ठीक है पर् ठीक है, यहाँ पे इस situation में मैं क्या करूँगा, कि मुझे इतनी ही light चाहिए, यहाँ पे ठीक है, बेहतरीन हो गया, लेकिन यहाँ पे मैं colors बढ़ाओंगा, सिर्फ और सिर्फ green के, अब सिर्फ green के color कैसे बढ़ाना है, यह देखें, hue saturation curves, ठीक है, यहाँ पे मैं अगर हर चीज इसके color नहीं बढ़ाना है, मुझे सिर्फ और सिर्फ green color बढ़ाना है, ठीक है, मैं इस जगह पे click करता हूँ, और एक इस जगह पे click करता हूँ, और यह जो green है बीच में, ठीक है, यहाँ पे जो mid में green आ रहा है, इसको मैं उपर वाली तरफ लेके आऊंगा, तो यह देखे जो को orange वाली तरफ को मैं minus की तरफ लेके आता हूँ, तो यह देखेंगा, यह देखें, minus color है, जो हमारी वीडियो में से वो गाइब हो चुक है, हमने क्या करना है, minus में नहीं करना, यह मैं अगली clip में आपको समझाऊँगा, कि आपको red color, orange color कब कम करने, ठीक है, फिल वक्त हमें नहीं कम करना, यहां पर फिल वक्त हमें बढ़ाना है, green color, ठीक है, तो मैं यहां से blue को भी थोड़ा सा पकड़ लेता हूँ, और उपर ले आते हैं, और बराबर हम इसको करके, बढ़ा देते हैं, ठीक है, यहां से मैं थोड़ा सा, अगर और green color बढ़ा हूँ, तो मैं इसकी vibrance बढ़ा दूँगा, ठीक है, यह देखें, और अब हम जाते हैं वापस इसकी basic correction में, यहां से हम इसका छेड़ेंगे temperature, temperature क्या करता है, अगर आपको किसी clip को blue feel देनी है, या आपको कोई red feel देनी है, तो यह उसके लिए काम करेगा, ठीक है, tint को fill हाल ना छेड़ें, यह जो option है, यह आपको आगे जलके समझाएगे, लेकिन temperature आपका बहुत ज़्यादा इस्तमाल होगा, यहां पर, मैं इसको अगर थोड़ा सा इस तरफ ले के आऊँगा, blue वाली साइड पर, तो यह देखें, इस जगा पर blue आ रहा है, और इस जगा पर orange ही है, लेकिन, मैं क् बहुत ज़्यादा लेकिन आऊँगा, तो यह देखें, यह एक रात वाली फील आजाएगी, ठीक है, इसको ऐसे लगे का कि बहुत ज़्यादा शाम हो गए, तो हमने इसको ऐसे नहीं करना, तो हमने क्या करना है, एक ब्राबर सा एक temperature देना हमने, जो कि हम कर देंगे इसको blue ठीक है, तो अगर हम वापस effects control में जाएं, लूमेटरी colors का, अगर effects हम इसका off कर दें, यह हमारी पहले clip थी, और color grading करने के बाद हमारे पास यह clip हमारा आ चुका है, ठीक है, यह भी हो गया, एक बिल्कुल basic correction, अब हम साथ साथ control S press कर देते हैं, अब हम बढ़ते हैं, आगे उ एक चीज का color आपने ठीक करने थे, अब आपने आपको भी ठीक करना है, अपने background के colors को भी ठीक करना है, सारी अपने face के ओपर जो आपके light नहीं है, आपने इसको भी ठीक करना है, कैसे करेंगे, सबसे पहली चीज जो आपने यहाँ पे करनी है, ठीक है, अपनी इस clip को click करे और आज हैं यहां से कंट्रास्ट पे ठीक है एक्सपोजर को बिल्कुल भी नीच एड़ना आपने अगर कंट्रास्ट आप लेके आएंगे प्लस की तरफ तो आप ये देखें आपका कलर है जो आपकी स्किन का कलर जदा डार्क हो रहा है तो हमने क्या करना है ये बात पले बांद ले अगर हमने स्किन का कलर स्मूद करना है तो कंट्रास्ट हम लेके आएंगे माइनस वाली साइड पे माइनस वाली साइड पे लेके आएंगे और उसके बाद आपको पता है कि शैडू हमारी ये वाली है ठीक है ये वाली वो माइनस की तरफ लेकि आएंगे ताकि हमारा black है जो वो बैट जाए एक जिगा पे ठीक है हमने ये किया उसके पाद highlights को नहीं छेडेंगे highlights हमें छेडने के जूरत नहीं है white को भी नहीं छेडेंगे बिल्कुल जूरत नहीं है creative पे जाएंगे ठीक है creative के ओपर click किया हमने और यहां से saturation हमने इसकी बढ़ा दी और vibrance भी हमने इसकी थोड़ी सी बढ़ा दी और shadow tint है जो हमारा यह हमने जो यह वाले shadows है हमने इसको क्या करना है orange करना है क्योंकि मुझे यहां पर orange चाहिए आपकी मरजी आपको भी अपने shadows में कौन सा color चाहिए कौन से tint चाहिए वो आपकी मरजी highlights में आपको कौन से tint चाहिए मैं यहां पर रखूँगा थोड़ा सा purple थोड़ा सा इस side पर आ जाएंगे हम लोग ठीक है purple वाली side पर आ जाएंगे मैंने इसको यह वाला color रखा और अब यह देखें आप कि मेरी skin जो यहां पर हूं है यह अभी भी dark है तो मैं क्या करूँगा curve पर आऊंगा जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपने तीन क्लिक कर रहें यहां पर एक यहां पर बिल्कुल शुरू में एक बिल्कुल इस जगह पर एक बिल्कुल इस जगह पर अगर हम इसको यहां से क्लिक करके रखें और उपर वाली side पर लेके आएं तो हमारी skin का color जो है वो जादा हो जाएगा लेकिन हमें बराबर color करने हैं ठीक है हमें एक चीज को नहीं छेड़ना ठीक है यहां से भी हम थोड़ा से सको उपर करेंगे यहां से हम उपर करने के बजाए थोड़ा सा हम इसको minus में लेके आएंगे ठीक है अब यह चीज हो गई हमारी okay यह पहले यह था अब यह है लेकिन हम इसको मजीद बेतर ऐसे करेंगे कि यह जो आपकी hue saturation curve है यहां से मैं क्या करूंगा इसका जो green color है और बाकि सारे colors बढ़ा दूँगा ठीक है लेकिन यह जो red color है यह नहीं बढ़ाओंगा क्यों उसकी वज़ा यह देखें आप अगर मैं सा थोड़ा सा उपर ले जाते हम तो यह देखें हमारी skin है जो वो खराब नहीं होगी अगर मैं इसको plus वाली side पर लेके आता हूं तो आप यह वली जगह देखें हमने basically अपनी skin का जो red है जो हमारी skin red हो रही है उसको हमने कम करना है ठीक है तो हम क्या करेंगे skin को अगर बिल्क colors के effects हम इसको off कर देते हैं यह देखें जी जमीन आस्मान का फरक आगे यह देखें अगर मैं यहां से इसके colors बंद कर दूँ इसकी light जो भी हमने की है तो यह थी और हम दुबारा से अगर इसको on करते है तो यह है ठीक है यहां पे अगर मैं आपको एक और चीज़ बताओं तो basic correction में जाएंगे हम अगर इसको blue वाली side पे करेंगे या अगर हम इसको orange वाली side पे करेंगे तो आपकी मरजी है लेकिन इस situation में हमें जूरत नहीं है इसको share ने की तो इसलिए मैं यहां पे नहीं share ओंगा लाजमी नहीं कि आप हर चीज़ को share ओ ठीक है आपको अपने clip के हिसाब सही चीज़े चेड़नी है आपको अपने clip के हिसाब सही चीज़े adjust करनी है ठीक है यह चीज़ होगी अब बढ़ते हम